इस वीडियो के एंड तक आप अपने कंप्यूटर पर डेवलपमेंट एनवायरनमेंट सेटअप कर पाएंगे। अपाचे और Nginx most commonly used web servers हैं, पर हम सिर्फ अपाचे पर फोकस करेंगे क्योंकि ये फ्री और सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला वेब सर्वर है। आइए देखते हैं कि विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम पर अपाचे को लोकली कैसे यूज़ करते हैं। अगर आप लिनक्स या मैक यूज़र हैं तो आप इस वीडियो को स्किप करके नेक्स्ट वीडियो पे जा सकते हैं, जिसमें हमने अपाचे को लिनक्स और मैक ओएस पे इंस्टॉल करना सिखाया है। अब अपाचे को यूज़ करने के लिए हमें XAMPP सर्वर को इंस्टॉल करना होगा। XAMPP डाउनलोड करने के लिए इस लिंक पे जाएंगे। ये लिंक वीडियो के नीचे भी गिवन है। जब आप लिंक ओपन करेंगे तो आपको ये पेज दिखेगा। अब XAMPP डाउनलोड करने के लिए इस डाउनलोड बटन पे क्लिक करिए एंड मेक श्योर कि आप लेटेस्ट वर्जन को ही डाउनलोड करें। जब फाइल डाउनलोड हो जाए फिर सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने के लिए फाइल पे डबल क्लिक करेंगे। अगर इंस्टॉलेशन से पहले आपको ये वार्निंग दिखे तो डोंट वरी, आप ओके पे क्लिक करके आगे प्रोसीड कर सकते हैं। हो सकता है कि कुछ यूजर्स के लिए इंस्टॉलेशन शुरू ना हो, तो इस केस में आपको टेम्परेरीली एंटीवायरस को डिसेबल करना होगा जब तक इंस्टॉलेशन कंप्लीट ना हो जाए। हम डिफ़ॉल्ट ऑप्शंस के साथ प्रोसीड करेंगे और जब प्रॉम्प्ट आएगा तो हम इंस्टॉलेशन लोकेशन को एज सी ड्राइव रखेंगे। आप कोई भी ड्राइव लोकेशन चूज कर सकते हैं, पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप सी ड्राइव को as default installation drive folder रखें। जब इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगा तो आपको अपनी स्क्रीन के बॉटम राइट ट्रे पर XAMPP आइकन दिखेगा, या फिर आप इसे उस ड्राइव लोकेशन से भी ओपन कर सकते हैं जहां पर ये इंस्टॉल्ड है। मेरे केस में ये सी ड्राइव में है and the folder is named XAMPP। हम ये फोल्डर ओपन करेंगे और यहाँ पर आप XAMPP एप्लीकेशन देख पाएंगे। इस फाइल पर क्लिक करिए और ये XAMPP कंट्रोल पैनल को ओपन करेगा लाइक दिस। ये वो सारी सर्विसेज डिस्प्ले करता है जिन्हें हम XAMPP की हेल्प से कंट्रोल कर सकते हैं। अभी के लिए हम बाकी की सर्विसेज को इग्नोर करेंगे और अपाचे को स्टार्ट करेंगे। इसके लिए इसके साइड में बने हुए इस बटन पे क्लिक करिए और अगर आपको अपाचे सर्विस स्टॉप करनी है तो आप इसके साइड में बने हुए स्टॉप बटन पर क्लिक कर सकते हैं। तो आपने XAMPP को विंडोज सिस्टम में लोकल पर सक्सेसफुली इंस्टॉल कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो में आप देखेंगे कि हम लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में अपाचे वेब सर्वर को कैसे इंस्टॉल करते हैं।